Hello students, welcome to UPCISS Tally Prime series का लेक्चर नंबर 4 है और पिछले वीडियो में हमने Golden Rules of Accounting के जो रूल थे इनके बारे में देखा था और इनके ऊपर बेस्ड हमने कुछ क्वेश्चन भी देखे थे। आज हम इस वीडियो में एक्सरसाइज 1 में जो बाकी बचे क्वेश्चन थे इस वीडियो में सॉल्व करेंगे और साथ ही साथ हम यहाँ पर आगे इंट्रोडक्शन टू Business Organization कितने टाइप्स की होती हैं ये सारी चीज़ें देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर पिछले वीडियो में यहाँ पर हमने 4 क्वेश्चन जो थे ये कंप्लीट कर लिए थे और बाकी का जो वर्क था ये हमने आपको होमवर्क के लिए दिया था। तो अगर आपने किया है तो काफ़ी अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं किया है तो ऐसे देखो नहीं चलेगा। आपको जो हम होमवर्क यहाँ पर दे रहे हैं ये आपको करना पड़ेगा ताकि आपकी प्रैक्टिस जो है वो होती रहे साथ में। क्योंकि यहाँ पर जो मैं वीडियो में आपको मैं पढ़ा रहा हूँ, अगर आप सोचें कि सिर्फ जो मैं पढ़ा रहा हूँ इसी से आपका हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। क्योंकि मैं जो पढ़ा रहा हूँ वो आपको हो सकता है कि तुरंत समझ में आ रहा हो अच्छी तरीके से, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो वो चीज़ें आप 2 से 3 दिन के बाद में भूल जाएंगे। अगर यकीन नहीं है तो आप इसका प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं, ठीक है। पिछले वीडियो में कुछ स्टूडेंट्स ने कमेंट किया था, तो यहाँ पर मैं इस वीडियो में कमेंट्स के रिप्लाई भी देने वाला हूँ। फिलहाल सबसे पहले तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 5 जो है यहाँ से सॉल्व करते हैं। Question number 5, Mister Verma purchase a mobile phone 5000 from Raj Telecom on credit. यानी कि क्वेश्चन कह रहा है कि मिस्टर वर्मा यानी कि हमने, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बताया था कि मिस्टर वर्मा यहाँ पर ये कौन है, यानी कि अगर हम एंट्री सॉल्व करेंगे तो हम मिस्टर वर्मा हम अपने आप को मानेंगे, बिजनेस के ऑनर हम अपने आप को इमेजिन करेंगे, ठीक है। तो मिस्टर वर्मा परचेज एक मोबाइल फ़ोन, यानी कि मिस्टर वर्मा ने एक मोबाइल फ़ोन खरीदा है। किससे खरीदा है? राज टेलीकॉम से। कितने का? 5000 का, ऑन क्रेडिट यानी कि उधार खरीदा है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप एक्चुअल में मोबाइल फ़ोन खरीदने जाएंगे बिजनेस के लिए तो बिजनेस में क्या आएगा? मोबाइल फ़ोन, यानी कि आपका, तो यहाँ पर इसमें आपका एक अकाउंट निकलेगा मोबाइल फ़ोन का। इसको हम मोबाइल फ़ोन लिखें या फिर सिर्फ फ़ोन लिखें, ये इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो यहाँ पर हमने मोबाइल फ़ोन एक अकाउंट निकला और दूसरा यहाँ पर निकलेगा राज टेलीकॉम का। राज टेलीकॉम इसलिए निकलेंगे क्योंकि यहाँ पर कैश तो है नहीं, क्योंकि हमने उधार खरीदा है, तो देने वाले कौन है? राज टेलीकॉम, ठीक है। तो यहाँ पर राज टेलीकॉम ये दूसरा अकाउंट निकलेगा। अब यहाँ पर जो मोबाइल फ़ोन है ये एक रियल अकाउंट है, आपको पता होगा, हमने पिछले वीडियो में बताया था ये रियल अकाउंट है। तो रियल अकाउंट का रूल कहता है कि आने वाले को डेबिट करो, तो यहाँ पर मोबाइल फ़ोन बिजनेस में आएगा इसलिए यहाँ पर ये डेबिट हो जाएगा। और जो यहाँ पर राज टेलीकॉम है ये पर्सनल अकाउंट होगा, क्योंकि राज टेलीकॉम कोई शॉप हो सकती है, किसी का नाम हो सकता है, तो यानी व्यक्ति या संस्था है, ठीक है। तो यहाँ पर ये पर्सनल अकाउंट होगा और पर्सनल अकाउंट का रूल कहता है कि देने वाले को क्रेडिट करो, तो यहाँ पर राज टेलीकॉम हो जाएंगे, क्रेडिट हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया, debit mobile phone and credit Raj travels. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है mister Verma withdraw 10,000 from HDFC bank. Mister Verma यानी कि बिजनेस का ऑनर, यानी कि हम, हमने क्या किया, 10,000 रुपए विड्रॉ किए हैं HDFC bank से, यानी कि हमारे अकाउंट में 10,000 रुपए मान लेते हैं जमा था, हमने क्या किया, 10,000 रुपए बैंक से निकाल करके बिजनेस में कैश के रूप में डाल दिए। इस एंट्री को हम ट्रांसफर एंट्री बोलते हैं, यानी बैंक से पैसा कैश में ट्रांसफर कर रहे हैं, या फिर जब हम बैंक में पैसा जमा करते हैं तो कैश से बैंक में जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास दो अकाउंट निकलेंगे, एक निकलेगा HDFC bank का, एक निकलेगा HDFC बैंक का और दूसरा निकलेगा कैश का। तो यहाँ पर इसमें दो अकाउंट निकल करके आए, एक HDFC बैंक और दूसरा कैश का। तो यहाँ पर हम बैंक से पैसा निकाल रहे हैं तो बैंक क्या है, देने वाली है, और देने वाली है यानी कि ये पर्सनल अकाउंट है, पर्सनल अकाउंट में देने वाला क्रेडिट होता है। तो यहाँ पर HDFC बैंक आपकी हो जाएगी क्रेडिट, ठीक है, क्रेडिट हो गया HDFC बैंक। और डेबिट में आपका यहाँ पर होगा कैश, ठीक है, डेबिट में क्या हो जाएगा आपका कैश, क्योंकि बिजनेस में पैसा आ रहा है, अगर हम बैंक से पैसा निकालेंगे तो कैश जो है वो बिजनेस में आएगा, तो डेबिट कैश हो जाएगा और क्रेडिट HDFC बैंक हो जाएगी। यहाँ पर एक क्वेश्चन और देखते हैं। अगर यही क्वेश्चन यहाँ पर इसमें यह होता है कि मिस्टर वर्मा ने दस हजार रुपए डिपॉजिट किए हैं, mister Verma deposited rupees ten thousand from HDFC bank, यानी कि यहाँ पर अब की बार क्या किया, डिपॉजिट किया है। तो अगर डिपॉजिट करेंगे तब उस कंडीशन में भी दो ही अकाउंट होंगे और यही HDFC बैंक एक होगा और दूसरा होगा आपका कैश का। लेकिन यहाँ पर अब की बार HDFC बैंक डेबिट हो जाएगी और कैश क्रेडिट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बैंक पाने वाली है और कैश जाने वाला है। तो यहाँ पर आप सोचेंगे कि mister Verma deposit ten thousand from HDFC bank, यानी कि मिस्टर वर्मा ने पैसे जमा किए हैं तो पाने वाली तो बैंक है, ठीक है, समझ में आ गया पर्सनल अकाउंट, ठीक है, क्लियर है, लेकिन देने वाले तो मिस्टर वर्मा है ना। यहाँ पर एक डाउट ये भी हो सकता है। तो देखिए यहाँ पर हमने सबसे पहले ही बताया था कि मिस्टर वर्मा जो बिजनेस के ऑनर हैं, इनको जो है एंट्री में हम शामिल नहीं करते हैं, ठीक है। मिस्टर वर्मा इनको हम एंट्री में शामिल इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि हम जो एंट्री कर रहे हैं वो बिजनेस की कर रहे हैं। ध्यान देना, मिस्टर वर्मा से कोई मतलब नहीं, बस यहाँ पर हर क्वेश्चन में मिस्टर वर्मा इसलिए आ रहे हैं क्योंकि ये ऑनर है, यहाँ पर कुछ ना कुछ आना चाहिए, क्योंकि एक्चुअल में जो वर्क हो रहा है वो मिस्टर वर्मा ही कर रहे हैं, लेकिन वो बिजनेस के लिए कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ है कि बिजनेस के जो बिजनेस का बैंक अकाउंट है, बिजनेस के बैंक अकाउंट से कैश बिजनेस में ही आया है, या फिर अगर जमा करेंगे तो बिजनेस से कैश बिजनेस के बैंक अकाउंट में जाएगा। तो यानी कि कुल मिला के यहाँ पर मिस्टर वर्मा नहीं बल्कि बिजनेस है, बिजनेस कैश दे रहा है, ठीक है। तो बिजनेस कैश दे या मिस्टर वर्मा दे, वो एंट्री में नहीं आएगा, बल्कि हमारे बिजनेस से क्या जा रहा है इसको हम यहाँ पर मेंशन करेंगे। तो आई थिंक क्लियर हो गया होगा कि मिस्टर वर्मा कुछ ही ऐसी एंट्री हैं, एक दो एंट्रियां हैं जहां पर मिस्टर वर्मा जो है वो एंट्री में शामिल किए जाते हैं, बाकी एंट्री में शामिल नहीं होते हैं, ठीक है। हमें बिजनेस की एंट्री हैंडल करनी है तो हमें ये देखना है कि बिजनेस में क्या आ रहा है, ध्यान से समझना, बिजनेस में क्या आ रहा है, बिजनेस से क्या जा रहा है और बिजनेस को कौन दे रहा है और बिजनेस किसको दे रहा है, ठीक है। इन सब चीज़ों को हमें देखना होता है। बिजनेस में जो पैसा आ रहा है वो इनकम के लिए आ रहा है या कोई उधार दे रहा है, कैसे दे रहा है, इन सब चीज़ों को हमें मैनेज करना है, ठीक है। तो हम बिजनेस को ध्यान में रखते हुए एंट्री करते हैं। चलिए तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number seven. Question number seven में mister Verma paid cash five thousand to Raj telecom. यहाँ पर क्या हुआ है कि मिस्टर वर्मा ने पाँच हजार रुपये राज टेलीकॉम को नगद पे किए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दो अकाउंट निकलेंगे, एक आपका निकलेगा राज टेलीकॉम का, ठीक है, राज टेलीकॉम, और दूसरा यहाँ पर आपका निकलेगा कैश का, ठीक है। एक राज टेलीकॉम हो गए और दूसरा यहाँ पर आपका कैश का अकाउंट है।
तो यहाँ पर राज टेलीकॉम आपके पर्सनल अकाउंट हैं। अब ये सारी चीज़ें आपको धीरे धीरे पता चल रही होंगी। राज टेलीकॉम पर्सनल अकाउंट हैं और यहाँ पर ये पाने वाले हैं, क्योंकि अगर मिस्टर वर्मा यानी कि बिजनेस से हम पाँच हज़ार रुपये राज टेलीकॉम को देंगे तो राज टेलीकॉम क्या है, पाने वाले, डेबिट हो जाएंगे और आपका क्रेडिट में कैश ये हो जाएगा, कैश क्योंकि कैश जाने वाला है और ये रियल अकाउंट है, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन भी आपका कंप्लीट हो गया। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मैं डिटेल में इसलिए कंप्लीट करवा रहा हूँ ताकि आपको चीज़ें रटनी ना हो, ठीक है। वरना मैं यहाँ पर यह भी बोल सकता था कि जब भी हम पैसा भुगतान करते हैं किसी को भी तो वो हमेशा डेबिट होता है और क्रेडिट में हमेशा कैश या फिर बैंक होती है, हम इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, लेकिन ये रटने वाली बात हो जाएगी। और अगर आप क्वेश्चन से अकाउंट निकाल करके उसके ऊपर पर्सनल अकाउंट और रियल अकाउंट और नॉमिनल अकाउंट के रूल अप्लाई करना सीख गए तो फिर क्वेश्चन किसी भी तरह का हो आप आसानी से उसमें से डेबिट और क्रेडिट निकाल पाएंगे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number eight. Question number eight में यहाँ पर mister Verma received a bill four thousand five hundred from Sukun offset for printing office stationery. तो यहाँ पर हमने पिछले वीडियो में भी बताया था कि क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के है लेकिन है बहुत ही easy. Mister Verma received a bill, mister Verma ने क्या किया, एक बिल प्राप्त किया, किससे, सुकुन ऑफसेट से, कितने का, पैंतालीस सौ रुपये का, किस लिए, फॉर प्रिंटिंग ऑफिस स्टेशनरी। यहाँ पर स्टेशनरी क्या है, ये खर्चा है, आपको पता है, हमने जस्ट अभी इसी से रिलेटेड हमने क्वेश्चन देखा था, लेकिन वहाँ पर जो हमने स्टेशनरी खरीदी थी उसमें हमने कैश में यानी नगद पेमेंट कर दिया था बस, लेकिन यहाँ पर हमने क्या किया है, उधार किया है। अब इसमें ऑन क्रेडिट ऐसा कुछ तो नहीं लिखा है, लेकिन यहाँ पर हमें समझना है। समझना क्या है, देखिए क्वेश्चन वही है, थोड़ा सा घुमा के है, जैसा कि हमने बताया। सुकुन ऑफसेट से अगर हमें बिल मिला है, हमें यानी कि मिस्टर वर्मा को अगर सुकुन ऑफसेट से बिल मिला है, इसका मतलब है कि उन्होंने कुछ ना कुछ सामान या ऐसा कुछ हमने वहाँ से उधार लिया होगा, उधार खरीदा होगा, तभी तो इनको बिल मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इनको जब बिल मिला तो यानी कि ये एंट्री हमें टैली में करनी है। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें अकाउंट निकालने हैं और उसका डेबिट क्रेडिट निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर दो अकाउंट निकलेंगे, एक निकलेगा आपका स्टेशनरी का, ठीक है, एक स्टेशनरी का, और दूसरा यहाँ पर आपके हो जाएंगे सुकुन ऑफसेट, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका हो जाएगा सुकुन ऑफसेट का, ठीक है। दो अकाउंट निकले। स्टेशनरी क्या है, स्टेशनरी एक प्रकार का खर्चा है, हमने बताया था। तो जो खर्चे हैं वो नॉमिनल अकाउंट में जाएगा, ये नॉमिनल अकाउंट में जाएगा। और यहाँ पर नॉमिनल अकाउंट का रूल कहता है कि जो लॉस एंड एक्सपेंसेस हैं उन्हें डेबिट करो, तो यहाँ पर हम स्टेशनरी को डेबिट करेंगे, ठीक है, पता चल गया होगा। और जो सुकुन ऑफसेट हैं ये पर्सनल अकाउंट है, क्योंकि ये व्यक्ति हैं या कोई शॉप का नाम हो सकता है, जो भी है, तो यहाँ पर ये पर्सनल अकाउंट होगा और पर्सनल अकाउंट यानी कि देने वाले को क्रेडिट करो, तो यहाँ पर सुकुन ऑफसेट देने वाले हैं, क्रेडिट हो जाएंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन क्लियर हो गया, डेबिट स्टेशनरी और क्रेडिट सुकुन ऑफसेट। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि mister Verma withdraw four thousand from H D F C bank for personal use, यानी कि मिस्टर वर्मा ने क्या किया है, चार हजार रुपए H D F C bank से निकाले हैं, वो भी पर्सनल यूज यानी कि निजी खर्च के लिए निकाले हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया। अब यहाँ पर मिस्टर वर्मा आप अपने आप को थोड़ी देर के लिए मान लीजिए, तो अगर आप अपने बिजनेस से कुछ पैसा निजी खर्च के लिए निकालेंगे तो क्या होगा, वो उतना पैसा आपके बिजनेस से कम हो जाएगा। जैसे मान लेते हैं कि हमने एक लाख रुपए से बिजनेस स्टार्ट किया था और एक लाख से बिजनेस स्टार्ट किया तो बिजनेस के पास अभी कितना है, एक लाख रुपए है मान लेते हैं। और आपने ज़रूरत पड़ने पर उसने क्या किया कि पाँच हज़ार या दस हज़ार रुपये बिजनेस से निकाल लिए जो कि निजी खर्च में यूज कर लिए, ठीक है। अगर बिजनेस पर ही खर्च होते तो फिर उसमें पर्सनल यूज की कोई बात ही नहीं थी, उन्होंने पर्सनल यूज के लिए निकाला यानी कि उन्होंने अपने निजी खर्च में यूज किया है उसको, ठीक है। तो उतना पैसा बिजनेस से कम पड़ गया, ठीक है। उतना पैसा क्या हुआ, बिजनेस से कम हो गया। तो ऐसी एंट्री जहां पर निजी खर्च के लिए बिजनेस का ऑनर जरूरत पड़ने पर निजी खर्च के लिए पैसा निकालता है, तो उस एंट्री में एक अकाउंट आपका होता है, उसे हम लिखते हैं विड्रॉल, ठीक है। क्या लिखते हैं, विड्रॉल लिखते हैं, या फिर कई लोग उसको ड्राइंग भी लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप उसको ड्राइंग या फिर विड्रॉल कुछ भी लिख सकते हैं, क्लियर है। तो यहाँ पर आप मान लेते हैं हमने यहाँ पर विड्रॉल लिखा, ठीक है। तो एक अकाउंट यहाँ से आपका निकल गया विड्रॉल, ठीक है, इसको ध्यान से समझना। तो यहाँ पर एक अकाउंट आपका निकला विड्रॉल, ठीक है, एक अकाउंट आपका विड्रॉल्स निकल गया और दूसरा यहाँ पर होगा H D F C bank, ठीक है। दूसरा कौन सा होगा, H D F C bank हो जाएगा, क्योंकि H D F C bank यहाँ पर पर्सनल अकाउंट है और ये पैसा दे रही है, इसलिए देने वाली बैंक क्रेडिट हो जाएगी, पर्सनल अकाउंट यानी देने वाला credit, H D F C bank credit हो गई। अब पाने वाला विड्रॉल, विड्रॉल क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए विड्रॉल क्या है, तो विड्रॉल कोई व्यक्ति या संस्था तो ऐसा तो नहीं लग रहा, और ये कोई ऐसा एक्सपेंसेज या खर्चा भी नहीं लग रहा, क्योंकि हम एक्सपेंसेज उसे कहते हैं जो हम बिजनेस पर खर्च करते हैं, लेकिन जो निजी खर्च के लिए पैसा निकाल रहे हैं ये एक्सपेंसेस नहीं माना जाएगा, क्योंकि ये हम अपने निजी, ठीक है, मतलब पर्सनल यूज के लिए खर्च कर रहे हैं, यानी कि निजी खर्चा ऐसे करेंगे तो वो बिजनेस का खर्चा नहीं होगा। जो हम बिजनेस का खर्चा करते हैं, जैसे रेंट दिया या सैलरी दी या इलेक्ट्रिसिटी बिल दिया, जो बिजनेस का होता है वो बिजनेस के खर्चे में आता है, लेकिन ये खर्चा नहीं है। तो ये क्या है, तो यहाँ पर ये एक कैपिटल अकाउंट होता है। कैपिटल अकाउंट क्या होता है इसके बारे में आगे हम डिटेल में देखेंगे। फिलहाल कैपिटल अकाउंट हम उसे कहते हैं जो बिजनेस में पैसा लगाया जाता है, यानी जो पूंजी होती है उसको हम कैपिटल अकाउंट बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे बिजनेस से पूंजी कम पड़ रही है। देखिए क्या होता है कि बिजनेस में पूंजी जब लगाई जाती है वो भी कैपिटल अकाउंट होता है, और जब बिजनेस से पूंजी निकाली जाती है वो भी कैपिटल अकाउंट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं कि बिजनेस से पूंजी जो है निकाल रहे हैं, विड्रॉ कर रहे हैं, यानी कि हम अपने बिजनेस से जो है कुछ पूंजी निकाल रहे हैं जरूरत के हिसाब से। तो यहाँ पर जो विड्रॉ है ये मिस्टर वर्मा यहाँ पर माने जाएंगे, और मिस्टर वर्मा ही विड्रॉ कर रहे हैं निजी खर्च के लिए, तो इसलिए विड्रॉल एक प्रकार का पर्सनल अकाउंट होगा। ये आपका क्या होगा, पर्सनल अकाउंट होगा, ध्यान रखना, क्योंकि ये पर्सनल अकाउंट इसलिए होगा क्योंकि ये कहीं ना कहीं व्यक्ति से संबंधित है, ठीक है। तो इसलिए विड्रॉल जो है ये पर्सनल अकाउंट होगा। ये पैसा मिस्टर वर्मा के पास जा रहा है और ये पाने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पाने वाला पर्सनल अकाउंट कहता है कि पाने वाले को डेबिट करो, तो यहाँ पर विड्रॉ क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा, ठीक है। और अगर ये क्वेश्चन आपका अच्छे से नहीं क्लियर हो पा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि हम अगली एक्सरसाइज में जब हम ये देखेंगे कि जब बिजनेस का ऑनर बिजनेस में पैसा लगाता है, यानी कि जब बिजनेस में वो पूंजी लगाता है तो वो एंट्री कैसे की जाती है, जब उसको हम आपको समझाएंगे तब आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि बिजनेस का ऑनर जब बिजनेस से पैसा निकालता है तो वो एंट्री कैसे होती है, ठीक है। हालांकि हमने बता दिया है, कंफ्यूजन है कोई दिक्कत नहीं, आगे हम इस तरह की बहुत सारी एंट्री करने वाले हैं तो सारी चीज़ें आपकी वहां पर क्लियर हो जाएंगी। तो यहाँ पर देखिए आगे कोई क्वेश्चन बचता है कि नहीं देखते हैं। तो यहाँ पर इस एक्सरसाइज में टोटल नाइन क्वेश्चन थे जो हमने सॉल्व करवा दिए हैं। अब आगे बढ़ते हैं, अगला है इंट्रोडक्शन टू Business Organization. तो यहाँ पर हम देखते हैं कि हमारे Business Organization कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है।
तो आपको जैसा कि पता है कि कोई भी बिजनेस हो, या तो वो गुड्स सप्लाई करता होगा या फिर वो सर्विस सप्लाई करता है, ठीक है। तो वैसे मुख्य रूप से बिजनेस दो ही होते हैं, एक होता है जो गुड्स से रिलेटेड होता है और दूसरा जो कि सर्विसेज से रिलेटेड होता है। लेकिन गुड्स में दो कैटेगरी होती हैं, यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर सर्विसेज के बारे में देखते हैं। एक बिजनेस में क्या होता है, देखिए यहाँ पर ये डायग्राम में बताया गया है कि एक बिजनेस में क्या क्या होता है। एक बिजनेस सप्लायर होते हैं जो माल को सप्लाई करते हैं, ठीक है। फाइनेंसर्स होते हैं जो पैसों का फाइनेंस वगैरह करते हैं, बैंक्स आ जाती हैं, एम्प्लॉय होते हैं, कस्टमर्स होते हैं और इन्वेस्टर्स होते हैं जो आपके बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर इन सब चीज़ों से मिलकर बनता है एक बिजनेस, ठीक है। ये सारी चीज़ें एक बिजनेस में होती हैं, यहाँ पर एक शॉर्ट में बताया गया डायग्राम के माध्यम से। फिर उसके बाद आगे डेफिनेशन पढ़ते हैं। Business Organization अलग अलग प्रकार के लेन देन करते हैं और आमतौर पर इन्हें कुछ इस तरह से क्लासीफाइड किया गया है: service organisation, trading organisation and manufacturing organisation. तो यहाँ पर सबसे पहले सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में देखते हैं। सर्विस ऑर्गेनाइजेशन वो ऑर्गेनाइजेशन होती है जो सिर्फ सर्विस प्रोवाइड करती है। सर्विस ऑर्गेनाइजेशन में किसी तरह का फिजिकल लेन देन नहीं होता। इसमें कोई फिजिकली को अगर हम फिजिकल बात करें यानी कि कोई भी गुड्स खरीदा या बेचा नहीं जाता, इसमें सर्विस प्रोवाइड की जाती है, इसमें सिर्फ सर्विस दी जाती है। जैसे टीचर्स हो गए, अगर आपको हम पढ़ा रहे हैं तो यहाँ पर हम सर्विस दे रहे हैं और बदले में फीस ले रहे हैं जहाँ से हमारी इनकम हो रही है। डॉक्टर्स हो गए, डॉक्टर्स क्या करते हैं, कुछ खरीदते बेचते नहीं, हालांकि मेडिकल वाले जो हैं वो दवाएं बेचते हैं और खरीदते हैं तो मेडिकल जो है वो गुड्स में आ जाएगा, लेकिन जो डॉक्टर है वो सिर्फ सलाह देते हैं, ठीक है, तो वो अपनी फीस लेते हैं। एडवोकेट हो गए, यहाँ पर ये भी सलाह देते हैं, और कंसल्टेंट हो गए जो कंसल्टेंसी फर्म चलाते हैं, जो दूसरे को कंसल्ट करते हैं, ठीक है, किसी भी चीज़ के लिए। तो यहाँ पर ये सब क्या करते हैं, सर्विस प्रोवाइड करते हैं, और ये सर्विस जो प्रोवाइड करते हैं ये सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत सारी चीज़ें आती हैं। इसमें क्या होता है, देखिए इसका जो बिजनेस का साइकिल होता है वो किस तरह से चलता है। इसमें सिर्फ सर्विस ऑर्गेनाइजेशन होती है, यानी जो सर्विस दे रहा होता है, और सामने कस्टमर होता है जो सर्विस ले रहा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बस इस यही होता है। इसमें सर्विस ऑर्गेनाइजेशन क्या करती है, कस्टमर को सर्विस देती हैं और कस्टमर बदले में वो बिल पे करता है, यानी कि उन्हें पेमेंट करता है, बस इतना ही होता है इसमें। और हमें इन्हीं सब चीज़ों को बिजनेस में मेंटेन करके रखना होता है कि एक Business Organization में, यानी कि एक सर्विस ऑर्गेनाइजेशन में, अभी हम सर्विस पढ़ रहे हैं तो सर्विस ऑर्गेनाइजेशन में बिजनेस कितने से स्टार्ट किया गया, उसमें कितनी संपत्तियां खरीदी गई, यानी कि बिजनेस को चलाने के लिए जो ज़रूरी चीज़ें हैं जैसे टेबल फैन, एसी, कंप्यूटर, ये सब चीज़ें खरीदी गई, उसमें कुछ दो तीन एम्प्लॉय की ज़रूरत पड़ी तो एम्प्लॉय को सैलरी दी गई नहीं दी गई, ये सब एंट्रियाँ जो है मेंटेन करके रखनी होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये सर्विस ऑर्गेनाइजेशन हो गया, क्लियर हो गया होगा कि सर्विस ऑर्गेनाइजेशन किस तरह से होती है। और इसको अगर हम tally में करने की बात करें तो ये ईजी होती है क्योंकि इसमें बहुत ही कम फीचर हमें यूज करने होते हैं tally के, और थोड़ी बहुत नॉलेज होगी तब भी हम सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को हैंडल कर सकते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन में। ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन जो कि व्यापार करते हैं, यानी कि जो ऑर्गेनाइजेशन गुड्स को परचेज एंड सेल करती है, यानी पहले गुड्स को परचेज करती है और फिर उसे सामने सेल कर देती है आगे वाले कस्टमर को, रिटेलर को। फिर वो ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत आते हैं। इसमें व्यापारिक संगठन का मुख्य कार्य माल को खरीदना और उसमें अपना प्रॉफिट जोड़ने के बाद उसको आगे बेच देना, ये काम होता है ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन का, ठीक है। ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन दूसरे से यानी कि अपने ऊपर से माल खरीद करके अपने नीचे वाले ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन को वो माल बेच देती हैं। इसमें देखिए क्या होता है, इस बिजनेस साइकिल में कस्टमर होता है, कस्टमर क्या करता है, डिमांड करता है और डिमांड जो होती है वो ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन के पास जाती है। Trading organisation inventory based on customer demand, यानी कि इन्वेंट्री का मतलब होता है गुड्स से रिलेटेड है। इन्वेंट्री जो शब्द है इसका सीधा मतलब होता है गुड्स, गुड्स यानी कि माल, ठीक है, तो उसी से रिलेटेड है, तो वो अपना चेक करता है, ठीक है, डिमांड के हिसाब से, और फिर स्टॉक जो है वो उसे भेज देता है और फाइनली वो सेल हो जाता है किसको, कस्टमर को। तो बस ये साइकिल होता है एक ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन का। आगे बढ़ते हैं, ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन समझ आ गया होगा। फिर उसके बाद है मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन। यहाँ पर ये तीनों ऑर्गेनाइजेशन अलग अलग इसलिए हैं क्योंकि जब इनको आप टैली में मेंटेन करते हैं तो सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के लिए टैली में कुछ अलग से फीचर होते हैं, ट्रेडिंग के लिए अलग फीचर होते हैं और मैन्युफैक्चरिंग के लिए अलग फीचर होते हैं, ठीक है। इसलिए यहाँ पर इनको समझना जरूरी है और आप किस तरह के ऑर्गेनाइजेशन को मैनेज करते हैं उस पर आपको जो है ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन में क्या होता है कि manufacturing organisation raw material goods से फिनिश गुड्स तैयार करती है, यानी रॉ मटेरियल यानी कच्चे माल से फिनिश्ड गुड्स यानी कि उसे बेचने लायक बनाती हैं, तो उसे तैयार किया जाता है। मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन में कच्चे माल को एक प्रक्रिया के अंतर्गत तैयार किया जाता है, जिसके बाद में ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन उस माल को ग्राहक तक पहुंचाने का काम करती हैं। यानी कि यानी कि मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन क्या करती है, रॉ मटेरियल से एक फिनिश्ड गुड्स रेडी करती है और उसे किसको बेच देती है, ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन को सेल कर देती है, बस, ठीक है। और ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन क्या करता है, अपने नीचे रिटेलर को बेचता है और रिटेलर क्या करता है, वो सामान कस्टमर तक पहुंचाता है। और कुछ केसेस में तो होलसेलर होते हैं वही रिटेलर भी होते हैं, ठीक है। वो होलसेलर और रिटेलर के बारे में आगे हम देखेंगे और I think आपको पता भी होगा। तो यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन का जो साइकिल होता है वो कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। जिस चीज़ की डिमांड होती है मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन उसकी इन्वेंट्री प्लानिंग करती है, यानी उसमें कौन कौन सा कच्चा माल लगेगा, और फिर वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट वो देखती है कि इतना माल हम कितना तैयार कर सकते हैं, जितना मतलब वो पैसा इन्वेस्ट कर सकती है उस डिमांड पर वो अपना कैपिटल देखती है, यानी अपनी पूंजी देखती है और उस हिसाब से माल को तैयार करती है और गुड्स जो है वो रेडी करती है, फाइनली उसे मार्केट में उतार देती है, ठीक है। तो ये यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग का साइकिल होता है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर ये तीनों तरीके हमने यहाँ पर जो है ऑर्गेनाइजेशन के बारे में यहाँ पर हमने बताया। और फिर इसके बाद अब अगले नंबर पर बारी है लेजर ग्रुप एंड वाउचर की। ये चीज़ें प्रैक्टिकल बेस्ड हैं, लेजर ग्रुप एंड वाउचर ये प्रैक्टिकल बेस्ड है। हालांकि पहले तो हम इसकी थ्योरी ही पढ़ेंगे, उसके बाद में हम इसको जो है प्रैक्टिकली भी देखेंगे। तो प्रैक्टिकल हमारा मेन फोकस प्रैक्टिकल पर ही है, लेकिन उस प्रैक्टिकल में जितनी थ्योरी जरूरी है उतनी तो हमें पढ़नी ही होगी, वरना प्रैक्टिकल में दिक्कत होगी। तो यहाँ पर I think अभी तक आपको व्हाट इज अकाउंट, अकाउंट क्या होते हैं, classification of account and golden rules of account, ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी। और किसी भी क्वेश्चन से आप आसानी से अकाउंट निकाल लेंगे और उस पर डेबिट और क्रेडिट का रूल अप्लाई करके उसमें से डेबिट क्रेडिट भी निकाल लेंगे। कोई कंफ्यूजन है तो आप पुराने जो पिछले वीडियो है दो से तीन उन्हें रिपीट करके एक दो बार देखें, सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। फिर भी कोई दिक्कत है तो आप कमेंट कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर पिछले वीडियो में कुछ स्टूडेंट्स ने कमेंट किया था, उनका यहाँ पर जो है आपको रिप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पर एक कमेंट था, sir please help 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 sir. तो देखिए इस तरह के अगर आप कमेंट करेंगे तो यहाँ पर हमें कैसे पता चलेगा कि आप किस तरह के दिक्कत में है, क्या प्रॉब्लम आपको हो रही है। आप ऐसे कमेंट ना करें। अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है, कोई क्वेरी है तो आप अपना प्रॉब्लम जो है वो कमेंट में पूरा लिखें, हम कमेंट पढ़ते हैं और आपको रिप्लाई करेंगे। अब इस तरह के इसमें क्या होता है कि अगर इसमें हम रिप्लाई करेंगे भी, भाई बताओ किस तरह की हेल्प चाहिए, तो आपने जो कमेंट किया है उसे हम तीन चार घंटे में रीड कर पाएंगे तो कर पाएंगे, वरना टाइम लग जाता है। फिर उसके बाद हम कमेंट में रिप्लाई करेंगे, आप उसको फिर पढ़ेंगे, तो इसमें काफ़ी लंबा प्रोसेस है। तो इस तरह से आप कमेंट ना करें। अगर कोई दिक्कत है तो आप डायरेक्टली जो है आप उस प्रॉब्लम का नाम लिख करके आप पूरा कोशिश करें कि जो है उस समस्या को, उस प्रॉब्लम को कम से कम वर्ड में लिखने की कोशिश करें, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर अगला कमेंट देखते हैं। अगला कमेंट है, सर कंप्यूटर टैली में एंट्री नहीं करोगे। इनका कहने का मतलब यह है कि जो टैली है, सॉफ्टवेयर है, उसमें एंट्री करना है नहीं करना है। तो देखिए यहाँ पर आई थिंक आपको हमने कमेंट में रिप्लाई कर भी दिया था। देखिए अभी तक जो हम पढ़ रहे हैं ये थ्योरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये थ्योरी इंपॉर्टेंट है। ये थ्योरी कंप्लीट करने के बाद में आगे हम पूरा प्रैक्टिकल ही करेंगे, ठीक है। हमारा मेन फोकस प्रैक्टिकल पर ही है, जैसा कि हमने बताया। तो यहाँ पर आगे जो हम कैश स्टडी वन और कैश स्टडी टू सॉल्व करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पहले से सारी चीज़ें रेडी कर रखी हैं। और यहाँ पर ये सारी चीज़ें जो मतलब जितनी भी एंट्री आप देख रहे हैं बारह मंथ की पूरी हम इसको कंप्यूटर पर ही सॉल्व करने वाले हैं और सारी एक एक करके आपको दिखाएंगे। और हर महीने के बाद में रिपोर्ट भी जनरेट करना आपको दिखाएंगे। और हालांकि हमने यहाँ पर हर महीने के बाद रिपोर्ट भी जो है ये दे दी है। कुछ बच्चों की क्वेरी थी कि जो tally E R P nine की सीरीज थी वहाँ पर हमने जो है क्वेश्चन के बाद हर महीने का जो ट्रायल बैलेंस या रिपोर्ट्स थी वो नहीं दी थी। तो देखिए यहाँ पर अब की बार जो tally prime में हम यूज कर रहे हैं क्वेश्चन, उनका रिपोर्ट भी यहाँ पर हम दे रहे हैं, ठीक है। डे बुक हो गया और trial balance and balance sheet हर महीने की यहाँ पर हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर tally E R P nine वाली सीरीज में जितनी भी थोड़ी बहुत मिस्टेक्स हुई थी और जो भी कमियां थी वो यहाँ पर हम tally prime में पूरी करेंगे। और बाकी कोई क्वेरी है, डाउट है तो आप कमेंट करते रहिए, सजेशन देते रहिए। तो फिलहाल यहाँ पर इस वीडियो में इतना ही और अगली वीडियो से हम यहाँ पर स्टार्ट करेंगे लेजर ग्रुप एंड वाउचर क्या होते हैं। तो ओके, सो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.